सेहत बनाने के लिए आप कई तरह के फल तो खाते ही होंगे लेकिन एक ऐसा फल जो खाने में बहुत मीठा होने के बावजोद भी डाइबर्टी समेट कई रोगों के लिए बहतर है तो चलिए जानते हैं कौन सा फल है वो क्या है इस फल का नाब आपके ओप्शन्स है तिमला, अंजीर, नाशपाती, सेब सूची सूची फोटो देखकर क्या लगता है आपको कौन सा फल है ये तो चलिए हम ही बता देते हैं इसका सही जवाब है तिमला अब जान लेते हैं इस फल की फायदे इससे जुड़ी कोछ अच्छी बात है तिमला पहाड में पाया जाने वाला जंगली फल है स्वाद के साथ ही सेहत का खजाना तिमला को माना जाता है उत्रखन की पहाडों में तिमला को तिमल, तिमल, तिमलू और इससे पहाड़ी अंजीर के नाम से भी जाना जाता है तिमला एक ओशदिय फल है यह पहाडों में अप्रेल से जून में आसानी से आपको मिल जाएगा तिमला के फल हलके लाल और पीले हो जाने पर इसका स्वाथ काफी अच्छा होता है इसका रायत और सबजी पहाड में लोग प्रिय है साथ यह आपकी पाचन क्रिया को भी फिट रखता है और कई ओशदिय गुण भी इस फल में होते हैं इस पेड की पत्यों को गाय भैसों की चारे के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है इसके पत्तों को खाकर दुधारू जानवरों का दूद भी बढ़ जाता है डाइबटीस के रोगियों के लिए तिम्बला फलकसेवन खास तोर से लापकारी होता है यह पोटेशियम का अच्छा शोथ है जो बलड प्रेशर और शुगर को नियंतरित करने में मदद करता है अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दे